यह function fx is equals to square root of 1-2x plus x is defined from d1 to d2 and is onto ठीक है तो function onto है the set d1 is the complete domain then the value set d2 ठीक है यहाँ से अगर आपन देखे तो function जो define है यहाँ पर function f जो define है वो d1 से d2 define है ठीक है d1 से d2 define है और d1 क्या होगा यहाँ पर d1 represent करेंगा यहाँ यहाँ पर domain को और d2 represent करेगा अपने पास co domain को ठीक है बट function के नहीं क्या बुलाए कि function fx जो है वो क्या है on to है अगर on to है तो अपन क्या बोलेंगे range की value होगी यह वो किसके को लोगा वो co domain के को लोगा range की value क्या है यहाँ पर d2 तो basically अपने को function के लिए range निकालना ठीक है तो यहां से अगर पर फंक्शन fx देखें fx क्या है square root of 1-2x यह कि बने square root of 1-2x और प्लस में कि आपने पास x इसके लिए अगर पन अगर अगर पन पर यहां पर इसके domain की बात करेंगे तो यह value कि आजाएगा 1-2x लिखाओ यहां पर ठीक है तो domain कि आपने बस domain के लिए अपने लिखेंगे कि 1-2x ठीक है 1-2x value जो होगी वो क्या होगी greater than equals to 0 ठीक है 1-2x जो वो क्या है greater than equals to 0 कंडिशन होगा 2x is less than equals to 1, 2x is less than equals to 1 और x की value का आजाएगा less than equals to x को यहां पर आजाएगा less than equals to 1 by 2 तो domain अगर पन देखेंगे मतलब d1 की स्याटक की value अगर पन देखेंगे ठीक है का आजाएगा minus infinity to 1 by 2 तो 1 by 2 से less value यहां फे इसका domain को represent करेगा minus infinity से 1 by 2 ठीक है अब extending to minus infinity पर अगर पन इसकी value देखेंगे limit extending to अपने को क्या निकालना है d2 मतलब range निकालना था ठीक है यह तो मैंने यहां पर domain निकाला square root define होगा जब यह पावस्टी होगा तो domain के आजागा minus infinity से 1 by 2 ठीक है अब अपने इसकी value चेक करेंगे लेट से अगर अपने इसकी value देखेंगे तो limit extending to minus infinity f of x की value अपन चेक कर लेते है ति यह आजगा अपने पास limit extending to minus of infinity यह आजगा square root of 1 minus 2x 1 minus 2x plus में क्या है यहां पर x त यह minus infinity value को approach करेंगा ठीक है तो function की minimum value क्या होगा यहां पर minus होना अब अपने को maximum value निकालना है तो maximum value निकालने के लिए let's check minus square root of 1 minus 2x f dash x क्या होगा 1 upon 2 times of square root of 1 minus 2x और यहां पर value क्या आजएगा 1 का differentiation क्या होजएगा 0 2x का differentiation आजएगा यहां पर minus 2 और x का differentiation क्या होगा यहां पर 1 ठीक है x का differentiation क्या आजएगा 1 और इसकी value अपन यहां क्या करेंगे 0 put करेंगे f dash x की value को ति यहां से अपने को X की value आएगky तो है कि यह होगा यहां पिकी सिल योट होजागा और यह आजागा आपने पस gdyż गोजा झाल आपने पास वान आपण यह आपने पूट तक स्क्वाईर्ट तक स्क्वाइर हुट उलों अगर अगर आपने च्वाईर करेंगे ति यह स्क्वाइर पासकेERS वाईरू के मैस गया जक यहाँ वाइन से आपने च्वाइन उता हुआ तो मिनमम्नियू सब्द्सक्राइग शाला सब्सक्राइग इसे बेंस औरक आकिने to 1, ठीक है, minus infinity to 1, 1 पे close और minus infinity यहाँ पे open, तो option D is the correct answer.